नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तेरह फरवरी, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC परीक्षा में अगले साल से हो सकते हैं कई बदलाव। satellite के जरिए Bihar में किया जा रहा हरियाली क्षेत्र सर्वे। सब रजिस्ट्रार करेंगे जमीन रजिस्ट्री करने से पहले स्थल की जांच, जाने नए नियम। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सीएम नीतीश के बयान पर उपेंद्र कुशवाहा ने कह दी बड़ी बात। Indian women T twenty world cup में भारत ने पाकिस्तान को सात विकेट से हराया। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दसवीं और बारहवीं पास के लिए कोस्ट गार्ड में नौकरी। भारतीय तटरक्षक विभाग ने अधिसूचना जारी कर नाविक पदों पर वैकेंसी निकाली है, जिसके तहत कुल 255 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मंगाए गए हैं। इनमें जीडी नाविक के 225 एवं डीबी नाविक के 30 पद शामिल है, जिसके तहत नाविक जीडी के लिए बारहवीं पास एवं नाविक डीबी के लिए दसवीं पास होना अनिवार्य है। उम्मीदवार आधिकारिक website join Indian coast guard dot G O V dot in पर जाकर भर्ती का फॉर्म भर सकते हैं। ध्यान दें कि आवेदन प्रक्रिया सोलह फरवरी को समाप्त होने जा रही है। BPSC परीक्षा में अगले साल से हो सकते हैं कई बदलाव। बीते दिन BPSC अड़सठ प्रीलिम्स की परीक्षा शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गई। ऐसे में परीक्षा संपन्न होने के बाद बीते दिन शाम को आयोग के चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर कुछ जरूरी बातों के बारे में जानकारी दी गई है। आयोग ने कहा है कि अगले वर्ष से परीक्षा में कुछ जरूरी बदलाव किए जाएंगे, जिसके तहत परीक्षार्थियों से परीक्षा केंद्र के बारे में ऑप्शन भी पूछे जाएंगे ताकि उन्हें परीक्षा केंद्र तक पहुंचने में किसी प्रकार की कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। इसके साथ ही आगे से उनहत्तरवीं से कोई मिलती जुलती परीक्षा के लिए कंबाइंड पीटी परीक्षा लेने की भी तैयारी की जा रही है, जिसके लिए अलग अलग मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और साथ ही अलग अलग रिजल्ट भी घोषित किया जाएगा। इसके अलावा आयोग का कहना है कि परीक्षार्थियों की मांग है कि परीक्षा से ई ऑप्शन को हटा दिया जाए। परीक्षार्थियों की इस मांग को लेकर आयोग के द्वारा इस संबंध में राय विचार कर निर्णय लिया जाएगा। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Kranti Prakash Jha के बारे में। Kranti Prakash Jha एक भारतीय बॉलीवुड अभिनेता, फिल्म निर्माता, टेलीविजन व्यक्तित्व, व्यवसायी और बेगूसराय Bihar के मॉडल है, जिन्हें 2016 की भारतीय जीवनी खेल film M S Dhoni the untold story में संतोष लाल की भूमिका के लिए जाना जाता है। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदू कॉलेज में अध्ययन किया। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा purnea Bihar से की है। उनके पिता एक नौकरशाह थे और purnea में आरडीडीई के पद पर तैनात थे। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत विज्ञापनों में दिखाई देकर की थी। उन्होंने कई टीवी विज्ञापनों और संगीत वीडियो में अभिनय किया है। उन्होंने पुरस्कार विजेता मैथिली फिल्म मिथिला मखाना और भोजपुरी फिल्मों देशवा और once upon a time in Bihar में मुख्य भूमिका निभाई है। Rohtas में विकास कार्यों का जायजा लेने के बाद Aurangabad के लिए रवाना होंगे सीएम नीतीश। CM Nitish Kumar सोमवार आज सुबह साढ़े दस बजे patna हवाई अड्डे से rohtas जिले के सासाराम राज्य भर के विकास कार्यों का जायजा लेने के लिए प्रस्तावित समाधान यात्रा के तहत उड़ान भरेंगे।
सासाराम प्रखंड के सेमरा मध्य विद्यालय के पास बने अस्थायी हेलीपैड पर सुबह ग्यारह बजे सीएम पहुंचेंगे। इस बात की जानकारी प्रशासन द्वारा दी गई है। मोकर स्थित अत्यंत पिछड़ा वर्ग बालिका आवासीय विद्यालय में निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार जल जीवन हरियाली मिशन निर्मित भवन के तहत बनाए गए तालाब का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद छात्रावास की बच्चियों से सीएम संवाद भी करेंगे। वहीं प्रखंड के सेमरा गांव भ्रमण व विभागीय स्टॉल का निरीक्षण भी साढ़े ग्यारह बजे करेंगे और सभी कार्यक्रम के समाप्त हो जाने के बाद दोपहर एक बजे फजलगंज स्थित हेलीपैड से Aurangabad जिले के लिए रवाना हो जाएंगे। Bihar के साथ साथ इन राज्यों के भी बदले राज्यपाल। तेरह राज्यों के राज्यपाल देश में बदल दिए गए हैं, जिसमें Bihar भी शामिल है। नए राज्यपालों के नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी गई है। Bihar के नए महामहिम राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बनाए गए हैं। बता दें कि राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर अब तक हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल थे। वहीं फागू चौहान जो कि Bihar के मौजूदा राज्यपाल थे, वे मेघालय में भेज दिए गए हैं। साथ ही साथ महाराष्ट्र और लद्दाख के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी और एलजी राधाकृष्ण माथुर के इस्तीफे को स्वीकार कर लिया गया है। satellite के जरिए Bihar में किया जा रहा हरियाली क्षेत्र सर्वे। हरियाली क्षेत्र का सर्वे Bihar में अब शुरू हो चुका है। उच्च स्तरीय satellite का प्रयोग चार साल के अंतराल में होने वाला इस सर्वे में किया जाएगा। राज्य में हरियाली वाला क्षेत्र कितना है, इस बात का पता सर्वे के बाद ही चलेगा। इस सर्वे में लगभग तीन से चार महीने तक का समय लगना है। बता दें कि यह सर्वे भारतीय वन क्षेत्र देहरादून की निगरानी में किया जा रहा है। चौदह दशमलव सात पांच फीसदी दो हजार उन्नीस के एक रिपोर्ट के अनुसार Bihar का हरियाली क्षेत्र है। Bihar का हरियाली क्षेत्र सत्रह फीसदी तक पहुंच जाए, इस बात की कोशिश राज्य सरकार द्वारा की जा रही है। इस सर्वे में छह साल वाले पौधों का आंकड़ा सामने आना है, क्योंकि दो साल वाले छोटे पौधे की तस्वीर satellite में नहीं आ पाती। विभाग द्वारा पूरी उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बार के हरियाली सर्वे का आंकड़ा सत्रह फीसदी पार कर जाएगा। nawada में पुलिस ने नर्तकियों के साथ पार्टी करते हुए सत्रह साइबर अपराधियों को किया गिरफ्तार। दरअसल साइबर अपराधियों का सेफ जोन वारसलीगंज बन चुका है। साइबर अपराध को माध्यम बनाकर इस क्षेत्र के दर्जनों युवा पैसा कमाने में लगे हुए हैं। पुलिस कप्तान अम्बरीश राहुल के निर्देशानुसार शनिवार को आधी रात को जिला व स्थानीय थाना के पुलिस छापेमारी टीम का गठन कर थाना क्षेत्र के चकवाई गांव में छापेमारी की। छापेमारी के दौरान तीन नर्तकियों के साथ पार्टी कर रहे सत्रह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस अधीक्षक द्वारा कहा गया है कि साइबर अपराधियों के विरुद्ध ग्यारह और बारह फरवरी को आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा अभियान चलाने का निर्देश प्राप्त हुआ है। साइबर अपराधियों के विरुद्ध कार्रवाई के लिए आर्थिक अपराध इकाई patna की एक टीम nawada आई थी। राज्य के अठारह हजार आठ सौ तीस दिव्यांग छात्राओं को मिलेगी छात्रवृत्ति। राज्य के दिव्यांग छात्राओं में पढ़ाई के प्रति रुचि पैदा की जा सके और साथ ही उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सके, इसलिए Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा राज्य भर के अठारह हजार आठ सौ तीस दिव्यांग छात्राओं को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए जिलावार दिव्यांग छात्राओं की सूची तैयार कर ली गई है। बता दें कि राज्य के सभी दिव्यांग छात्रों की छात्रवृत्ति मिल सके, इसलिए हर जिले से स्कूल में नामांकित छात्राओं की जानकारी सभी जिला शिक्षा कार्यालय से ली गई है। छात्रवृत्ति के तहत दिव्यांग छात्राओं को परिषद के द्वारा दो दो हजार रूपए सालाना दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिव्यांग छात्राओं को यह राशि पिछले पांच वर्षों से सरकार की ओर से दी जा रही है और अगर Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की माने तो दो हज़ार अठारह की तुलना में आज के समय में स्कूलों में दिव्यांग छात्राओं की संख्या सात हजार से बढ़कर अठारह हजार हो गई है।
बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे पटन देवी मंदिर के बारे में। पटन देवी मंदिर जिसे मां पटनेश्वर भी कहा जाता है, patna Bihar के सबसे पुराने और सबसे पवित्र मंदिरों में से एक है। इसे भारत के इक्यावन सिद्ध शक्तिपीठों में से एक माना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी सती के शव की दाहिनी जांघ यहाँ गिरी थी, जब भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से इसे काट डाला था। प्राचीन मंदिर जिसे मूल रूप से माँ सर्वानंद करी पटनेश्वरी कहा जाता है, को देवी दुर्गा का निवास माना जाता है। कई अन्य स्थानों की तरह विजयादशमी के समय इन मंदिरों के पास एक मेला भी आयोजित किया जाता है। सप्तमी, अष्टमी और नवमी के दौरान मेले के दौरान लगभग एक हजार लोग प्रतिदिन दोनों मंदिरों में पूजा करने आते हैं। अनुष्ठानों की दिनचर्या के संबंध में देवता को सुबह और शाम को स्नान कराया जाता है और इसके बाद प्रसाद चढ़ाया जाता है और पुजारी द्वारा भजनों के सामान्य पाठ के साथ घंटी बजने के साथ आरती की जाती है। सब रजिस्ट्रार करेंगे जमीन रजिस्ट्री करने से पहले स्थल की जांच, जाने नए नियम। इन दिनों आए दिन जमीन के रजिस्ट्री में प्रशासन द्वारा संशोधन किए जा रहे हैं ताकि जो भ्रष्टाचार जमीन के रजिस्ट्री के समय अक्सर देखने को मिलते हैं उन्हें कम किया जा सके। अब इस तरह की बात सामने आ रही है कि जिला अवर निबंधक और मुफस्सिल अवर निबंधक जमीन के किस्म की जमीन रजिस्ट्री के पहले जांच करेंगे। बता दें कि इस मामले को लेकर निर्देश मद्य निषेध उत्पादन एवं निबंधन विभाग को जारी कर दिया गया है। दरअसल संरचना युक्त भवन और जमीन रजिस्ट्री के किस्म को छिपाकर सरकारी राजस्व को नुकसान पहुंचाने वाले मामले को उजागर करने के बाद इस फैसले को लिया गया। इसे लेकर एक पत्र भी स्थानीय स्तर पर जारी किया गया है। यह युवक नशा मुक्ति के लिए अब तक पैदल नाप चुका है सात हजार छह सौ किलोमीटर। नशा मुक्ति अभियान को लेकर हरियाणा के महेंद्रगढ़ के रहने वाले उनतीस वर्षीय अरविंद यादव को ऐसा नशा चढ़ा है कि वह पैदल ही भारत यात्रा पर निकल गए और अब तक एक सौ आठ दिन की पैदल यात्रा कर वह देश के सात राज्यों से गुजर चुके हैं। बता दें कि अरविंद यादव इस भारत यात्रा में अब तक सात हजार छह सौ किलोमीटर पैदल चल चुके हैं। इनका और लक्ष्य भारत भ्रमण के दौरान लगभग चौबीस हजार किलोमीटर पैदल चलने का है। इस दौरान शाम होते ही वह किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचकर अपना टेंट डालकर वहां विश्राम करते हैं और खुद ही अपना भोजन का भी प्रबंध करते हैं। इसके अलावा कभी-कभी किन्हीं लोगों के द्वारा भी उनके लिए भोजन का प्रबंध कर दिया जाता है। उन्होंने अपनी इस यात्रा की शुरुआत इसलिए की क्योंकि जब वह अपनी रेल ड्यूटी में होते थे तो ट्रेन में ही बैठकर कुछ युवक नशीली चीजों का सेवन करते थे और जब उन्हें मना किया जाता था तो वह सभी युवक मान भी जाते थे। इसी को देखते हुए उन्होंने इस यात्रा की शुरुआत की ताकि वह लोगों को नशा न करने के लिए प्रेरित कर सके। मिथिला में शुरू हो गई महाशिवरात्रि की तैयारी, जाने किस दिन मनाया जाएगा यह महापर्व। शिव और शक्ति के मिलन का महाशिवरात्रि एक महापर्व है। इस महापर्व को फागुन महीने के शुक्ल पक्ष में मनाया जाता है। वहीं गौरी और शिव के विवाह की तैयारी Bihar के मिथिला में जोरों शोरों से की जाती है। यहाँ के सभी शिवालयों को बड़े ही आकर्षक तरीके से सजाया जा रहा है। शिव भक्तों द्वारा भोलेनाथ के मंदिर में जल चढ़ाया जाता है। वहीं भगवान शिव की पूजा धतुर, बेलपत्र और फूल माला चढ़ाकर करते हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव महाशिवरात्रि के दिन विशेष सामग्री से अभिषेक करने पर प्रसन्न होते हैं। भगवान शिव के भक्तों द्वारा इस दिन उपवास भी रखा जाता है। कहा जाता है कि महाशिवरात्रि के दिन ही मां गौरी और भगवान शिव का विवाह हुआ था।
विकास वैभव ने किया नया ट्वीट। इन दिनों आईपीएस विकास वैभव अपने ट्वीट को लेकर लगातार चर्चा में बने हुए हैं। बता दें कि वे ट्वीट के माध्यम से ही अपनी बातों को सभी के सामने रख रहे हैं। इस दौरान वे कभी कविता का सहारा लेते हैं तो कभी संस्कृत के श्लोक का। इसी कड़ी में विकास वैभव का एक और नया ट्वीट सामने आया है, जिसमें उन्होंने एक बार फिर से संस्कृत श्लोक के माध्यम से अपने मन की बात कही है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है, सत्यम हृदयम यस्य भाषितम सत्यभूषितम कायम पढ़हितम यस्य कलस्तस्य करोति किमम। अर्थात जिसके हृदय में दया है, जिसकी वाणी में सत्य है, जिसके कार्य भी दूसरों के हित के लिए है, उसका काल भी क्या कर सकेगा। अर्थात ऐसे व्यक्ति की मृत्यु का भी भय नहीं होता। Bihar के लड़के से शादी रचाने फिनलैंड की लड़की पहुंची Bihar. इन दिनों Bihar के एक लड़के की शादी लोगों के बीच काफी चर्चा का विषय बनी हुई है। दरअसल सोशल मीडिया के जरिए फिनलैंड की रहने वाली जूलिया से Bihar के प्रणव की दोस्ती हुई, फिर प्यार हुआ और अब दोनों विवाह के बंधन में भी बन चुके हैं। ये शादी उन दोनों ने ही घर वालों के रजामंदी से की। विवाह के लिए प्रणव फिनलैंड की रहने वाली जूलिया को लेकर katihar पहुंचा और यही दोनों ने शादी रचाई। शादी के दौरान जूलिया के परिवार वाले भी मौजूद थे। उन लोगों ने भी भारतीय परंपरा और रीति रिवाज के अनुसार होने वाले शादी का आनंद उठाया। आज से गिर सकता है तापमान। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार राज्य में आज से मौसम का मिजाज बदल सकता है। अगले कुछ दिनों तक तेज पछुआ हवा चलने की संभावना है। इस दौरान कई जिलों में हवा की गति 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। लिहाजा कई जिले में न्यूनतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट भी दर्ज की जा सकती है। राज्य के ज्यादातर जिलों में दिन के समय गर्मी का असर नजर आने लगा है। हालांकि patna मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक सुबह और देर शाम में अभी ठंड का असर बना रहेगा। मौसम विभाग patna की जानकारी के मुताबिक राज्य के उत्तरी भागों में कोहरे का असर अधिक रहेगा। आगामी पांच दिनों में राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा। फिलहाल मौसम के बदलते मिजाज को देखते हुए मौसम वैज्ञानिकों ने लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा है। जिस तरह से तापमान लगातार ऊपर नीचे हो रहा है, इसमें खास सावधानी जरूरी है। पूरे देश में लागू होगा Muzaffarpur का यह आइडिया। Bihar के Muzaffarpur जिले में छात्र छात्राओं के ड्रॉप आउट को रोकने के लिए एक ऐसा आइडिया तैयार किया गया है जिसे अब केवल Bihar ही नहीं बल्कि पूरे देश में लागू किया जाएगा। दरअसल ये आइडिया चाइल्ड बैंक का है। ये चाइल्ड बैंक स्कूलों में होने वाले ड्रॉप आउट को रोकने में मदद करेगा। बता दें कि राज्य Bihar में इसकी शुरुआत की जा चुकी है। मिली जानकारी के अनुसार अगले क्लास में जाने का सबसे कम ट्रांजिशन रेट पांचवी और आठवीं क्लास के बच्चों का है। इन बच्चों को मिडिल और हाई स्कूल में शिफ्ट किया जा सके, इसलिए फरवरी के अंत तक इन बच्चों का चाइल्ड बैंक बना लिए जाने की बात सामने आ रही है। स्कूल के हेडमास्टर द्वारा इस बात का डेटा रखा जाएगा कितने बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं और कितने बच्चों का नामांकन हो आगे होगा। मार्च में जब बच्चों की वार्षिक परीक्षाएं खत्म हो जाएगी तब इन बच्चों के करीबी स्कूल में नामांकन करवाने के बाद, अर्थात यदि बच्चा आठवीं में है तो नौवीं में और पांचवी कक्षा में है तो छठी कक्षा में नामांकन करवाने के साथ ही इसे चाइल्ड बैंक से मिलान कर दिया जाएगा।
आनंद मोहन के घर पहुंचे बीजेपी नेता सुशील कुमार मोदी। बीते दिन यानी कि रविवार को बीजेपी नेता सुशील कुमार मोदी के द्वारा सोशल मीडिया पर दो तस्वीर साझा की गई, जिसमें सुशील कुमार मोदी और पूर्व सांसद आनंद मोहन एक दूसरे को गले लगाते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही सुशील कुमार मोदी उनकी बेटी की शादी के लिए उन्हें बधाई दे रहे हैं। तो वहीं दूसरी तस्वीर में आनंद मोहन के पूरे परिवार के साथ सुशील कुमार मोदी कुछ बातें करते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि इन दिनों आनंद मोहन अपनी बेटी सुरभि आनंद की शादी को लेकर पंद्रह दिनों के लिए पैरोल पर जेल से बाहर है। मालूम हो कि सुरभि आनंद की शादी 15 फरवरी को है, जिसके लिए आनंद मोहन के घर में जोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले आनंद मोहन की बेटी सुरभि आनंद की सगाई हुई थी, जिसमें काफी दिग्गज नेता मौजूद थे। वहीं शादी में भी कई बड़े नेताओं के शामिल होने की संभावना है। Indian women T twenty world cup में भारत ने पाकिस्तान को सात विकेट से हराया। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान महिला टीम को सात विकेट से ICC women's T twenty world cup 2023 के चौथे मैच में हरा दिया। पाकिस्तान ने केपटाउन के न्यूलैंड्स स्टेडियम में ग्रुप बी के मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और चार विकेट पर एक सौ उनचास रन बनाए। भारत ने उन्नीस ओवर में एक सौ पचास रन के टारगेट को तीन विकेट खोकर हासिल किया। बता दें कि अड़तीस गेंद पर नाबाद तिरपन रन जेमिमा रोड्रिग्स ने बनाए। वहीं वहीं ऋचा घोष ने इकतीस रन को 20 गेंदों पर बनाया। नाबाद अट्ठावन रन की साझेदारी दोनों के बीच हुई। आगे 55 गेंद पर नाबाद अड़सठ रन पाकिस्तान की ओर से बिस्मा मरूफ ने बनाए। साथ ही 25 गेंद पर नाबाद तिरालीस रन आयशा नसीम द्वारा बनाए गए। राधा यादव ने दो, दीप्ति शर्मा और पूजा वस्त्रकार ने एक एक विकेट भारत की तरफ से लिया। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सीएम नीतीश के बयान पर उपेंद्र कुशवाहा ने कह दी बड़ी बात। Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर राजनीति में सरगर्मी बनी हुई है। वहीं इस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कहना है कि मंत्रिमंडल विस्तार पर निर्णय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव लेंगे, जिसके बाद जेडीयू नेता उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बयान पर पलटवार किया गया। उन्होंने कहा कि मैंने यह बात पहले ही कही थी कि राजद और जदयू में एक डील हुई है और यही वजह है कि दोनों पार्टियां एक साथ आई हैं और इसी कारण से अब धीरे धीरे कोई भी फैसला नीतीश कुमार के बजाय तेजस्वी यादव के द्वारा लिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं होता तो जब मंत्रिमंडल का मुखिया मुख्यमंत्री होता है तो मंत्रिमंडल विस्तार का निर्णय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कैसे ले सकते हैं। अगर आपको अभी भी मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है तो एक दिन इन दोनों पार्टियों के बीच में हुए डील का राज जनता के सामने खुद ब खुद आ जाएगा। नित्यानंद राय का राज्य सरकार पर हमला। बीते दिन केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय के द्वारा Bihar सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि यहां 200 के लगभग महिलाओं और युवतियों से दुष्कर्म की घटना हुई है। अभी हाल में ही छपरा में राजद से जुड़े एक नेता ने तीन लड़कों को पकड़कर इतनी बेरहमी से पीटा कि दो की मौत हो गई, तो वहीं एक जीवन मौत से जूझ रहा है। उन्होंने कहा कि लगातार लूट और चोरी की घटना Bihar में हो रही है। राजधानी patna में ही पिछले दो सप्ताह में ग्यारह से बारह बड़ी घटनाएं घटित हो चुकी है। Bihar की हालत ऐसी हो गई है कि लोग यहाँ से पलायन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश और तेजस्वी के गठबंधन के सरकार ने Bihar को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। यह विधि व्यवस्था को अपराधियों ने अपने हाथ में ले लिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समाधान यात्रा करके लोगों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। नित्यानंद राय ने इतना तक कह दिया कि नीतीश कुमार ने अपनी समझ उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के पास गिरवी रख दी है। इसके साथ ही उन्होंने बजट को लेकर कहा कि Bihar का बजट में क्या मिला है यह तो पूरे राज्य के लोग देख रहे हैं। Bihar को हर क्षेत्र में केंद्र सरकार से सहयोग मिला है।
राज्यपाल नियुक्ति पर जदयू का तंज। बीते दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा Bihar समेत देश के तेरह राज्यों के राज्यपाल बदल दिए गए, जिसके तहत अब Bihar के राज्यपाल फागू चौहान के बजाय राजेंद्र विश्वनाथन अलेरकर है। इसी को लेकर जदयू के वरिष्ठ नेता राजीव रंजन के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी के द्वारा परंपरा को ताक पर रखकर तेरह राज्यों के राज्यपाल को बदला गया है। उनका कहना है कि बीजेपी अपने पूर्णकालिक कार्यकर्ताओं या फिर ऐसे अफसर सह या न्यायपालिका से जुड़े हुए लोगों को राज्यपाल बनाती है, जो केंद्र सरकार को कहीं न कहीं किसी न किसी तरीके से मदद पहुंचाते रहती है। हालांकि इसके साथ ही उन्होंने यह भी उम्मीद जताई है कि नए राज्यपाल का संबंध Bihar के सरकार से अच्छा बना रहेगा। चिराग सिर्फ रामविलास पासवान के संपत्ति के उत्तराधिकारी, राजनीति के हम। दलित सेना के प्रदेश पदाधिकारी की बैठक लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से बीते दिन कार्यालय में आयोजित की गई। इस बैठक को केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि Bihar के दलित समाज के लोगों को चौकीदार की नियुक्ति में प्रमुखता दी जाए। साथ ही साथ इस मौके पर उनके द्वारा दिवंगत नेता रामविलास पासवान, जो कि पूर्व केंद्रीय मंत्री थे, उन्हें भारत रत्न देने की मांग भी की। वहीं दलित समाज के अधिकारी की प्रतिनियुक्ति सभी जिला अनुमंडल और प्रमंडल के करवाने की बात कही। साथ ही उन्होंने रामविलास पासवान के नाम पर हाजीपुर के स्टेशन का नाम रखने की भी मांग की। उन्होंने नीतीश कुमार पर जुबानी हमला करते हुए कहा कि Bihar के CMNitishKumar है, लेकिन यहाँ की विधि व्यवस्था बिगड़ी हुई है। वहीं भतीजे चिराग पासवान को लेकर कहा कि भतीजे से उनका दिल टूट गया है, इसलिए दोनों अब साथ नहीं है। उन्होंने अपने भतीजे को लेकर यह भी कहा कि चिराग केवल रामविलास पासवान के संपत्ति के उत्तराधिकारी हैं, राजनीतिक उत्तराधिकारी हम हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। 13 फरवरी साल 1931 में ही नई दिल्ली को भारत की राजधानी घोषित की गई। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने 1948 में आज ही के दिन आमरण अनशन शुरू किया। सन उन्नीस सौ उनसठ में बच्चों की पसंदीदा बार्बी डॉल की बिक्री शुरू हुई। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी में नौसेना के लिए मुंबई स्थित मझगांव डॉक का शुभारंभ किया। सन 2003 में यश चोपड़ा को दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला। भारत के सबसे चर्चित राज्य महाराष्ट्र के पुणे में 13 फरवरी 2010 के दिन यहूदियों के प्रार्थना स्थल के पास बेकरी में एक बम विस्फोट हुआ, जिसमें करीब 17 लोगों की जान चली गई, जबकि 60 लोग बुरी तरह घायल हो गए। अठारह सौ उनहत्तर में भारत कोकिला कहे जाने वाली तथा स्वतंत्रता सेनानी सरोजनी नायडू का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अंठावन में समकालीन कवित्री रश्मि प्रभा का जन्म हुआ। उन्नीस सौ चौहत्तर में भारतीय शास्त्रीय संगीत के प्रसिद्ध गायक उस्ताद अमीर खान का निधन हुआ। 2008 में हिंदी सिनेमा के हास्य कलाकार राजेंद्र नाथ का निधन हुआ। वाइल्ड कार्ड में आज हम बात करेंगे केवाईसी के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे केवाईसी के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक नोटिस में दावा किया जा रहा है कि ग्राहक का केवाईसी निलंबित कर दिया गया है। एट the rate try और सिम कार्ड 24 घंटे के भीतर ब्लॉक हो जाएगा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावे फर्जी है। बीएसएनएल कॉर्पोरेट ऐसा कोई नोटिस कभी नहीं भेजता। अपना व्यक्तिगत और बैंक विवरण कभी भी किसी के साथ साझा न करे।
गूगल मीट और जूम की तरह अब व्हाट्सएप में कॉल शेड्यूल की मिलेगी सुविधा। व्हाट्सएप अपने प्लेटफॉर्म को बेहतर बनाने के लिए कई फीचर्स पेश करते रहता है। अब कंपनी एक ऐसा फीचर डेवलप कर रही है जिससे आप ओरिजिनल क्वालिटी में इमेज शेयर कर पाएंगे। दरअसल डब्ल्यू ए बेटा इन्फो की रिपोर्ट से पता चला है कि व्हाट्सएप अब आपको कॉल शेड्यूल करने की सुविधा भी देगा। इतना ही नहीं, डब्ल्यू ए बेटा इन्फो ने यह भी खुलासा किया है कि व्हाट्सएप वॉइस मैसेज को ट्रांसक्राइब करने की भी सुविधा देगा। डब्ल्यू ए बेटा इन्फो ने एक रिपोर्ट पेश की है जिससे पता चला है कि आने वाले समय में व्हाट्सएप में हमें कॉल शेड्यूल फीचर मिलेगा। रिपोर्ट में स्क्रीनशॉट शेयर किया गया है जिससे पता चलता है कि जब आप कॉल बटन पर टैप करेंगे तो प्लेटफॉर्म पर एक शेड्यूल ऑप्शन शो होगा। अगर आप शेड्यूल कॉल पर टैप करते हैं तो व्हाट्सएप आपको टाइटल, डेट और टाइम सहित तीन ऑप्शन शो करेगा। डिटेल भरने के बाद आपको क्रिएट बटन पर टैप करना होगा। कॉल शेड्यूल होने के बाद व्हाट्सएप मीटिंग में भाग लेने वालों को अलर्ट भेजेगा। कॉल शुरू होने पर यूजर्स को नोटिफिकेशन भी मिलेगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है पुष्पेंद्र राय, जनजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, कुश कुमार यादव, निवास कुमार, राजकुमार ठाकुर, अनवर करीम खान, सैलजा कुशवाहा, मुतुर रंगीला, मंटू कुमार, अर्जुन राम, शंकर मुखिया, महमूद अंसारी, वेद प्रकाश सिंह, सत्यनारायण सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड की स्थिति कैसी है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से।